अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजेगा और बेल आइकॉन को हिट करना ना भूले हाई गाईज वेकम बैक टो मैं चानल रिचेश मेरा व्लोग और मैं खुरी इच्छा आज सथ संदे तो ममी और मैं दीमाड जाने के लिए तयार हुए और हम गए दीमाड ग्रोशरे शॉपिंग करने के लिए संदे को हमारे शॉप हाफ टाइम क्लोज रहती है इसलिए मेरी ममी को संदे को ही टाइम मिलता है शॉपिंग करने के लिए यहाँ पे मेरी ममी पोस्ट दे रही है फोटो क्लिक करने के लिए और अब हमने लिया है पॉपकॉन शॉपिंग करते करते हम इतना ज़्यादा ठक जाते हैं कि हम पॉपकॉन पार्किंग में ही बैटके खाते हैं उसके बाद गए हम घर मैंने बनाया आलू और प्याच के पकोड़े गाईज यह दो तिन दिन का मिक्स व्लॉग है तो यह नेक्स डे की मॉर्निंग है मेरी ममी को गार्डनिंग का बहुत ज़्यादा शौक है तो आप देख सकते हो कि हमारी छट में कितने सारे पौधे हैं हमारे घर के पास शेओ जी का मंदीर है जो कि अभी नया बना हुआ है तो मंडे को पहला सावन सो मार्था तो वहाँ पे भंडारा किया जा रहा था आप देख सकते हो कि कितनी ज़्यादा भीर थी आप देख सकते हो कि अभी ज़्यादा रहा देख सकते हो कि अभी नयादा बना हुआ है नेक्स डे में शाम को अपनी शॉप जाने के लिए रेडी हुई तो काईज ये है मेरा बड़ा भाई मुझसे बड़ा नहीं बट ये बड़ा क्यों है ये मैं आपको आगे बताऊंगी घर पे तो मैं ही सबसे बड़ी हूँ देन ये है मेरा छोटा भाई चोटा भाई इसलिए क्योंकि मैं आपको बता देती हूँ कि मेरे जो दोनों भाई हैं वो ट्विन्स हैं वो से 45 मिनट्स के बड़े छोटे हैं इसलिए हम एक भाई को बड़ा और दुसरे भाई को चोटा भाई बोलते हैं बहुत ही मुश्किल से मैंने इन दोनों की वीडियो ली थी क्योंकि दोनों मान ही नहीं रहते मेरी वीडियो में आने के लिए मेरी मम्मा यहां पर जा रही है शौप मम्मी को पता ही नहीं चला कि मैं वीडियो बना रही थी झाल झाल तो गाईज आज का व्लॉग में यहीं पे एंड करती हूँ अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा कल के व्लॉग में मिलते हैं बाई गाईज